जय श्री कृष्ण, राधे राधे दोस्तों, welcome back to our channel laddu gopal seva and personal vlogs. तो आज मैं आपके साथ फिर से पर्सनल व्लॉग लेकर हाजिर हूँ। तो आज मैं आपके साथ करूँगी चूल्हे पर बनाई हुई bhajre ki roti। तो देखिए, ये हमारी जेठानी जी है, जिसे हम भाभी जी कहते हैं। तो ये आज हमारी bhajre ki roti बना रही है, जिसे हम गुजराती में रोटला कहते हैं और महाराष्ट्रियन लैंग्वेज में इसे भाकरी कहा जाता है। तो देखिए, उन्होंने बाजरे लेकर उसे अच्छे से मैश, बहुत ही हल्के हाथों से उन्होंने मैश किया है, मतलब मिक्सअप किया है, जैसे हम आटा गूंदते हैं उस तरह से। और अब देखिए, ये हाथों में किस तरह से गोल गोल सी रोटी बनाएँगी बाजरे की, क्योंकि देखिए हम बेला चो, चौका यूज़ करके जो रोटी बनाते हैं, हमसे तो कभी-कभी वो भी गोल नहीं बन पाती है। तो ये हमारी जो जेठानी जी है, भाभी जी, वो हाथों में ही किस तरह से गोल बनाएँगी। वैसे हमारी भाभी जी बहुत शर्मीली है, हम बार-बार उन्हें चिढ़ा रहे थे बात करते करते, तो वो पर उनका कॉन्सेंट्रेट उनकी रोटी बनाने में ही था। तो देखिए, वो हाथों से ही किस तरह से गोल रोटी बनाएँगे और उनका पूरा ध्यान रोटी बनाने में ही है। हम उन्हें बहुत छेड़ रहे थे जब ये बना रहे थे तब। तो देखिए किस तरह से उनका कॉन्सेंट्रेट है अपनी रोटी बनाने में। अब हम थोड़ा उन्हें परेशान कर रहे हैं। देखिए, शर्मा गए हमारे भाभी जी। तो वो उन्होंने हाथ में इस तरह से बनाए हैं। आप वीडियो के अंत तक बने रहिए ताकि आपको मैं इसमें भी एक टिप एंड ट्रिक्स उन्होंने जो हमें बताई है वो शेयर कर सकूँ। तो देखिए, उन्होंने गोल गोल रोटी बनाकर हमसे शेयर की कि देखिए हमारे हाथों से इतनी प्यारी गोल रोटी बन चुकी है। तो अब वो उन्हें चूल्हे पर डालेंगे, जो चूल्हा उन्होंने बनाया है। इस चूल्हे के टेस्ट की तो बात ही कुछ और है। हम गैस पर तो ऑल टाइम बनाकर खाते हैं, पर कभी आप भी चूल्हे पर बनाकर ट्राई करिए कि इसका टेस्ट कितना प्यारा होता है। तो देखिए, अब वो चूल्हे पर रोटी डालेंगे, जो बाजरे का रो, रोटी बनाई है उन्होंने। तो ये सब तैयारी थी चूल्हे की। जैसे कि गैस को हम तुरंत धीमे, स्लो, फास्ट कुछ भी कर सकते हैं, पर चूल्हे पर बहुत ध्यान रखना पड़ता है, क्योंकि उसमें आग तेज़ भी हो सकती है, स्लो भी हो सकती है, तो खाना बिगड़ सकता है। तो देखिए, उन्होंने रोटी डाल दी है, बोलते तैयार हो चुका है। अब इसे इतना ही सेक कर, मतलब एक दो से तीन मिनट उन्होंने सेक कर उसे पलटी कर दिया है, ताकि उसकी सेकेंड साइड है वो अच्छे से पक सके। तो देखिए, अब यहाँ पर आपको एक टिप एंड ट्रिक्स शेयर करना चाहूँगी। अगर आपकी रोटी बाजरे की फूले नहीं, तो इस तरह से थोड़ी उंगली गीली करके पानी का हाथ करके आप उन पर दो मिनट के लिए इसे लगा दिए, थोड़ा सा पानी। और उसके बाद देखिए, देखिए आपकी जो रोटी है बाजरे की वो फूल बहुत इजीली जाएगी।
तो आशा करती हूँ आपको आज की मेरी यह वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ ताकि ऐसी ही नई नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और आप सभी बैगन का भरता और ये bhajre ki roti, वो भी शुद्ध घर के देसी घी के साथ खाने के लिए ज़रूर से आइएगा। तब तक के लिए बाय बाय। जय।